अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम दो तरह की चटनी बनाएंगे। एक emli की खट्टी मीठी chutney और एक hari chutney. emli ki chutney के लिए हमने 200 ग्राम emli लिया है और उसके साथ ही हम ये गर्म पानी इसमें डाल देंगे जिसमें emli अच्छे से फूल जाए और एक घंटे के लिए इसको सोक कर देंगे। और ये गुड़ है 150 ग्राम, शक्कर है 100 ग्राम और ये नमक है और kala namak है हाफ टी स्पून, ज़ीरा, kashmiri lal mirch और रेगुलर लाल मिर्च 1 टीस्पून, सब वन वन टीस्पून है। और ये kalungi है हाफ टी स्पून और 1 टीस्पून है sauf। ये हरी धनिया एक मुट्ठी, थोड़ा सा पुदीना, 5-6 Hari mirch, 1 इंच अदरक का टुकड़ा, 1 टीस्पून ज़ीरा, 1 tea spoon namak और नींबू हमें जितनी ज़रूरत होगी उतना लेंगे hari chutney के लिए। अब ये 1 घंटा हो गया है, emli हमारी भीग चुकी है। हम इसको अच्छी तरह से हाथों से मसल लेंगे और इसका पल्प निकाल लेंगे। अब फ्लेम ऑन करके हमने पैन चढ़ा दिया है। इसमें 2 टीस्पून करीब हम तेल डालेंगे अंदाज से और फिर हम इसमें kalungi और sauf डाल के थोड़ा सा चला लेंगे। चटनी में kalungi और sauf का फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है। ये खट्टी मीठी chutney रमज़ान आ रहा है, रमज़ान के लिए आप बना के स्टोर कर लीजिए। और इस चटनी को आप दही बड़े, चाट के साथ और दूसरे स्नैक्स के साथ आप खा सकते हैं। ये खट्टी मीठी chutney बहुत ही अच्छी लगती है। अब हम इसमें sauf kalungi हो गई थी, इसमें हम पल्प डाल देंगे emli का और इसको चला लेंगे अच्छे से। अब हम ये सारे मसाले डाल देंगे जो हमने लिया था। इसको भी डालकर हम मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, थोड़ा सा ऑयल डालने से ग्लॉसी बनती है। और अब हमने गुड़ डाल दिया इसमें। गुड़ हमारा थोड़ा मेल्ट हो गया था।
तो वो चिपक गया था। अब शक्कर भी डाल देंगे। शक्कर और ऑयल से ये थोड़ी ग्लॉसी बनती है चटनी, जो देखने में अच्छी लगती है। अब इसका जो एक्स्ट्रा झाग होगा हम इसको निकाल देंगे और जैसे जैसे ये गाढ़ी होगी तो ये झाग बनना कम हो जाएगा। जैसे जैसे गाढ़ी होगी इसका झाग बनना ख़त्म हो जाएगा। और ये देखिए कि इस पर हल्की सी शाइन आ गई है चटनी पर। और इसमें आप चाहें तो केले डाल सकते हैं, खजूर डाल सकते हैं चटनी में, मगज़ के बीज डालिए। और अब हम ये हरी धनिया ले लेंगे, जो हमने एक मुट्ठी हरी धनिया ली थी, इसको हमने धो लिया है। और इसके साथ ही हम ये हरी मिर्च और ये पुदीना, अदरक, ज़ीरा, नमक सब डालकर हम पीस लेंगे। अच्छे से ग्राइंड करेंगे। ग्राइंड करते वक्त हम इसमें तीन चार टुकड़े बर्फ़ के डाल देंगे, जिससे चटनी का कलर वैसा ही रहेगा, ग्रीन। नहीं तो चटनी क्या होता है, काली पड़ने लगती है। ये देखिए हमने बर्फ़ डाल दिया। अब हम इसको ग्राइंड कर लेंगे। ये हमारी hari chutney भी बन गई है। इसको भी आप पकौड़ी के साथ, चाट के साथ, किसी भी स्नैक्स के साथ आप खाइए। ये चटनी भी बहुत टेस्टी बनती है। ये दो टीस्पून हमने इसमें नींबू का रस मिला दिया है। और अब हमारी ये दोनों चटनियाँ बनकर तैयार है। आप इसे बनाइए और हमें कमेंट बॉक्स में बताइए ये आपको कैसी लगी। सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और बेल आइकन दबाना ना भूलिए।